कैसे हो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं Alok Raj, welcome back to my YouTube channel easy life with Alok. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे कॉइन सजेस्ट करने वाले हैं और इसलिए सजेस्ट कर रहे हैं क्योंकि अगर आप देखोगे तो ऑलमोस्ट पूरे अगस्त महीने कहेंगे, यानी अप्रॉक्स 9 से 10 अगस्त के बाद से पूरा मार्केट केवल गिर ही रहा है और अभी तक पूरा मार्केट रेड है। और जब मार्केट रेड हो काफी लंबे टाइम से, देन उस टाइम हमें हमेशा बायर बनना चाहिए, ना कि सेलर। दूसरा, जब आप इंडेक्स देखोगे फियर एंड ग्रीड इंडेक्स, तो देन आपको दिखेगा कि लोग अभी फियर में अधिक है। और जब फियर में लोग ज्यादा हो ना, तो उस समय आपको केवल एक्युमुलेशन करना चाहिए, अपनी क्वांटिटी बढ़ाना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में कुछ वैसे कॉइन में बता रहा हूं जिसकी अगर आपके पास पहले से होल्डिंग है, देन इन सभी का, इन सभी का क्वांटिटी बढ़ाया जा सकता है। और अगर आप पहले से बाई नहीं कर रखे हो तो अपने पोर्टफोलियो में इन सभी कॉइन को ऐड कर सकते हैं। और ये सभी कॉइन दोस्तों बहुत ही बेहतरीन कॉइन है जिसको आप बेशक खरीद सकते हैं एंड लॉन्ग टर्म के लिए भी होल्ड कर सकते हैं एंड दो ढाई सालों में बहुत ही बेहतरीन रिटर्न निकाल कर दे सकता है। तो वीडियो इन्फॉर्मेटिव है, लाइक जरूर करिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसके साथ साथ में टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करके रखिएगा। अब चलिए चलते हैं सीधा स्क्रीन पे और वहां बताते हैं कि आखिर ये कॉइन कौन कौन सा है। तो दोस्तों आ चुके हैं स्क्रीन पे और सबसे पहले हम देखेंगे मार्केट का हाल। तो पूरा मार्केट आपको रेड दिखाई दे रहा है और ये पूरा रेड मार्केट केवल आज के लिए नहीं है बल्कि काफी लंबे टाइम से रेड ही रेड चल रहा है। और मेरा एक ही कहना है कि जब पूरा मार्केट रेड होना तो उस टाइम आपको हमेशा बायर बनना चाहिए, ना कि सेलर। जब फियर एंड ग्रीड इंडेक्स आपको दिखे कि फियर में ज्यादा है लोग, तो देन उस टाइम आपको हमेशा एक्युमुलेशन करना चाहिए, क्वांटिटी बढ़ाना चाहिए, नए कॉइन को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करना चाहिए। क्योंकि जब वॉल्यूम मार्केट में आना स्टार्ट हो जाएगा, पूरा मार्केट रेड, रेड से ग्रीन हो जाएगा और ग्रीन कैंडल बनते जाए, बन, बन रहा होगा मार्केट में, और उस टाइम आप खरीदारी करोगे तो मेरे नजर में ये बेवकूफी है, कभी भी पैसे नहीं बना पाओगे। पैसे बनाना है क्रिप्टो से तो हमेशा ऐसे टाइम पे आप एक्युमुलेशन करना स्टार्ट करो। This is a right time कि काफी लंबे टाइम से मार्केट गिरा हुआ है, यहां पर चाहिए कि आपको छोटा थो, थोड़ा थोड़ा करके ही आपको एक्युमुलेशन करते जाना चाहिए कॉइन का, जिसके अंदर पोटेंशियल है, जिसके अंदर दिख रहा है कि ये आगे चल के हमें अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है। तो ऐसे ही कुछ कॉइन मैं आपको बताने वाला हूं जो आने वाला टाइम में, यानी अगर लॉन्ग टर्म होल्ड करते हो दो साल के लिए, बुल रन के लिए, तो उस टाइम तक बहुत ही अच्छा रिटर्न आपको दे सकता है। ठीक है, तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि ये easy life with Alok Telegram channel है मेरा, इसको आप लोग जरूर ज्वाइन करके रखिए। अभी आपको दिख रहे हैं मेंबर्स 8668 सब्सक्राइबर है यहाँ पर, और इसको जरूर ज्वाइन करके रखिए क्योंकि बहुत सारे अपडेट वगैरह यहीं पर शेयर करते रहते हैं। एंड आज से आपको यहाँ भी एक कॉल कोशिश करूंगा कि डेली मैं फ्यूचर का कॉल यहाँ पर प्रोवाइड करूं, ठीक है। और इसके साथ साथ में जो लोग स्पॉट में खरीदना चाहते हैं, कुछ वैसे कॉइन अगर मुझे दिखेंगे जिसमें मुझे लग रहा है कि तुरंत में ये पांच परसेंट का दस परसेंट का प्रॉफिट दे सकता है, तो वैसे कॉइन भी मैं आपको यहां पर सजेस्ट करूंगा।
इस टेलीग्राम पे। तो ये फ्री टेलीग्राम है, हर कोई ज्वाइन कर सकते हो, इसको जरूर ज्वाइन करके रखिए। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। कोई भी वीडियो देखेंगे, आज वाला वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आप चेक करो, यहाँ भी मिलेगा। चेक करेंगे तो देखेंगे ये नीचे में आएंगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा है ज्वाइन टेलीग्राम, ठीक है। ये फ्री टेलीग्राम है, इसी पे आपको क्लिक करके ज्वाइन कर लेना है, करेक्ट। और जो लोग चाहते हैं फ्यूचर ट्रेड करना, डेली हाई प्रोबेबिलिटी वाला सिग्नल मिले, तो आप हमारा प्रीमियम को ज्वाइन करके आप देख सकते हो। यहाँ पर आप देखेंगे ये आईडी दिया गया है, इस पर आप मैसेज करिए। ये आईडी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है और ये टेलीग्राम पे भी आप जाओगे तो पूरा डिटेल आपको प्रीमियम के बारे में भी दिख जाएगा, पिन किया हुआ है। तो at the rate crypto underscore trading one two nine zero पे आप मैसेज कर सकते हैं। चलिए ये तो हो गया प्रीमियम के बारे में। अब यहां पर देखेंगे प्रीमियम में बहुत सारे लोग प्रॉफिट बना रहे हैं। आप अगर जुड़ना चाहते हैं जुड़ सकते हैं हमसे, आप भी चाहोगे तो प्रॉफिट डेली एवरेज प्रॉफिट अगर आप चाहोगे ट्वेंटी परसेंट, टेन से ट्वेंटी परसेंट एवरेज, किसी दिन बड़ा लॉस भी अगर हो जाता है, ऐसा नहीं कि लॉस नहीं होता, लॉस भी होगा, लेकिन ओवरऑल अगर एवरेज देखेंगे तो ट्वेंटी परसेंट के हिसाब से आपको चलेगा, प्रॉफिट बन सकता है। टेन परसेंट के हिसाब से, टेन से ट्वेंटी परसेंट के हिसाब से एवरेज प्रॉफिट बनता जाएगा, ठीक है। तो अब चलिए हम बात करते हैं कि आगे कौन-कौन सा कॉइन को हमें खरीदना चाहिए, ठीक है। तो अभी आपको कुछ कॉइन बता रहा हूं कि जब तक अभी मार्केट रेड रहेगा वैसे ही कुछ कुछ कॉइन मैं आपको सजेस्ट करते जाऊंगा, जिसको आप अभी एकुमुलेट करेंगे तो मे बी अगले महीने यानी SEPTEMBER मंथ तक में ही आपको प्रॉफिट में रख सकता है। तो जिसमें से मैं कहूंगा कि एक्सआरपी को आप जरूर बाई करो, इसमें काफी पोटेंशियल दिख रहा है। पहले मैं एक्सआरपी को सजेस्ट जनरली नहीं कर रहा था जब तक केस वगैरह चल रहा था इसके, इसके ऊपर रिपल पे, लेकिन केस जीतने के बाद और उसके बाद एक्सआरपी का जिस तरीके से पार्टनरशिप हो रहा है और जो जहां जहां जिस platform से ये डीलिस्ट हो चुका था, आज वो सभी platform पे भी इसकी लिस्टिंग हो रही है। इसके अलावा भी बहुत सारा जगह एडॉप्शन बढ़ रहा है एक्सआरपी का, तो इसके अंदर मुझे बहुत ज्यादा फ्यूचर अभी दिख रहा है, फ्यूचरिस्टिक कॉइन है, पोटेंशियल तो पहले भी था, लेकिन केस की वजह से तीन सालों से ये केस का जो सामना कर रहा था, लीगल प्रोसेस में फंसा हुआ था, जिसकी वजह से ये जो बुलरन 2021 था ना, उस बुलरन में ये बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाया। अब देखोगे 2021 में ये बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाया, 2018 का जो बुलरन था उसके हाई को भी ब्रेक नहीं कर पाया, ठीक है। तो ये पोटेंशियल होने के बावजूद भी एक्सआरपी जो है 21 में परफॉर्म नहीं कर पाया, रीजन कि लीगल प्रोसेस में उलझे हुए कारण, उलझे हुए के वजह से। लेकिन अब जो है ये कहीं ना कहीं ये लीगल प्रोसेस से बाहर आ चुका है, केस जीत चुका है। भले ही अब न्यूज आ रहा है कि इसे फिर से जो है रीओपन करेगा केस को, फिर से चार्ज लगाएगा, ठीक है। तो वो मुझे नहीं लग रहा है कि अब कोई फर्क पड़ने वाला है, घंटा फर्क नहीं पड़ने वाला है मेरे अंदाज से, अब कुछ लग रहा है। तो मुझे आने वाला टाइम में एक्सआरपी में अच्छा खासा मुझे पोटेंशियल दिख रहा है और ये रिटर्न दे सकता है। अब चलिए हम बात करते हैं कि इसको खरीदा कहाँ जाए। अभी हम देखते हैं डे टाइम फ्रेम पे, तो एक तो सबसे पहले इस ट्रेंड लाइन का सपोर्ट हमें लेता हुआ दिख रहा है, जहां पर सबसे पहले देखेंगे तो ये एक बार इसने लिक्विडिटी भी स्वीप किया, बट फुल फ्लेज में इस यहाँ तक का लिक्विडिटी इसने स्वीप नहीं किया है, तो मे बी चांसेस है कि ये फॉल यहाँ से कर सकता है। अगर ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट कर दिया, इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट कर देगा तो then may be हम यहाँ पर एक बाइंग यहाँ करेंगे, ठीक है, इस जोन पे बाइंग करेंगे। लेकिन यहाँ से भी रिजेक्ट होके ऊपर जा सकता है। अगर बिटकॉइन में थोड़ा सा मूवमेंट आया, वॉल्यूम आया, देन यहाँ से भी ऊपर जा सकता है। अगर पहले से एक्सआरपी बाई कर रखे हैं, वेल एंड गुड, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। और जो लोग अगर बाई नहीं कर रखे एक्सआरपी को अभी तक, तो आप चाहते हो करेंट प्राइस पे, क्योंकि यहाँ से भी ये अपसाइड मूवमेंट दिखा सकता है, तो करेंट प्राइस पे आप ट्वेंटी परसेंट जो है आप फंड यहाँ पर लगा सकते हो। जो एक कॉइन के लिए आप प्लान करते हो, ठीक है, एक कॉइन में मान लो आप प्लान करते हो कि एक्सआरपी में हमें सौ डॉलर इन्वेस्ट करना है, ठीक है, फ्रेश सौ डॉलर इन्वेस्ट करना है, तो सौ डॉलर में आप ट्वेंटी डॉलर अभी आप करंट प्राइस पे ले सकते हो, अगर पहले से बाई नहीं कर रखे हैं तो, ठीक है। दूसरा, और वो भी अगर डे टाइम फ्रेम पे खरीदने के बाद ये नीचे क्लोज हो जाता है, इसके नीचे क्लोज हो जाता है, देन आप दो तीन परसेंट के लॉस पे बेच देना, इंतजार मत करना, क्योंकि इसके नीचे आने के बाद फिर ये पॉसिबल है कि इस जोन को दिखेगा, ठीक है, इस ग्रीन जोन को दिखेगा। और ये ग्रीन जोन जो है, मैं आपको बता दूं, zero point three nine dollar के नीचे से लेकर zero point three seven dollar के बिटवीन में आप आ जाएगा। यहां पर फिर हम सेकेंड बाइंग करेंगे फोर्टी परसेंट से, कितना से करेंगे, फोर्टी परसेंट से करेंगे, ठीक है। जैसा जैसा मैं करूं वैसा वैसा ही प्लान करिए, क्योंकि अगर हम पूरा पैसा एक जगह इन्वेस्ट कर देंगे और अगर ये फॉल कर जाता है तो देन हम एवरेज करके लॉस को रिकवर नहीं कर पाते, तो इसलिए गलती मत करना। अभी 20% करंट पे भी कर सकते हैं और नीचे ब्रेक हो 2-3% के लॉस पे एग्जिट हो जाना और फिर ग्रीन ग्रीन जोन पे आप बाई कर सकते हैं, जो प्राइस में बता दिया। अभी फिलहाल के लिए यही है, क्योंकि यहाँ आने में काफी टाइम लग सकता है। अगर नीचे आया इस जोन पे तो आगे का प्लान आपको कभी और वीडियो में आपको बताएंगे। तो पहला कॉइन जिसको आप प्लान कर सकते हैं, ठीक है, इसके अंदर बहुत पोटेंशियल है, मैं दिख रहा है, देखेंगे अगर आप देखोगे ना तो आपको दिखेगा ये कॉइन ऑलमोस्ट जो है ये 2012 में ही आ चुका था, और यहाँ पर देखेंगे 2012 में भी हाल्विंग हुआ था बिटकॉइन में, और यहाँ पर ये जो हाई बनाया था, ये हाई 2013, ये 2013 में हाई बना, और उसके बाद फिर हाल्विंग हुई 16 में, और 16 के बाद 17 के दिसंबर और 18 के जनवरी तक में सारे कॉइन जो है ना अपना ऑल टाइम हाई लगाया था। तो 18 में भी, 17-18 में भी बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया, और जो 13 का जो ऑल टाइम हाई था उसको ब्रेक करके 18 में अच्छा खासा ऊपर गया, ठीक है, अच्छा खासा ऊपर गया 18 में। और आप देखोगे कहां तक गया ये, करीब करीब ये 3.3 डॉलर तक गया। लेकिन वहीं पर फिर जो नेक्स्ट बुल रन आया 2021 में, 2021 में जो है इसने इसके हाई को, 18 के हाई को भी ब्रेक नहीं कर पाया। रीजन ये कि ये लीगल प्रोसेस में था, इसके ऊपर केस था 2020 में ही, और 2021 में बुल रन आया। तो इसके अंदर से बहुत सा, एक तो सबसे पहले platform जो है डिलिस्ट किया, एक्सआरपी को अपने platform से हटाना शुरू किया, और लोग भी एक्सआरपी को सेल करना स्टार्ट हुआ, तो जिसके कारण पोटेंशियल नहीं दिखा। लेकिन ये चीजें आपको 2024 से 25 के बिटवीन में आपको देखने को मिलेगा, और कम से कम इस हाई को ब्रेक करके ऊपर जा सकता है। मान लो यहां से अगर ये उठेगा तो इसके ऊपर जाएगा, या इसके ऊपर भी जाएगा तो कम से कम टेन एक्स का ये यही अभी ऑल टाइम हाई लगेगा तो टेन एक्स मिनिमम आपको प्रॉफिट दे सकता है और इससे आप उम्मीद कर सकते हो दो सालों में तो टेन से फिफ्टीन एक्स तक, दस से पंद्रह गुना का प्रॉफिट ये दे सकता है आपको इजी तरीके से, मुझे लग रहा है एक्सआरपी। ठीक है, सेकेंड कॉइन में बात करेंगे। सेकेंड कॉइन है रेंडर, जिसको आप खरीद सकते हो करंट प्राइस से भी। रेंडर में भी दोस्तों मुझे काफी पोटेंशियल इसके अंदर दिख रहा है और ये अभी फिलहाल अपने हाई से रिसेंट में जो हाई बनाया था इस साल 2023 में, उससे अच्छा खासा प्राइस जो है डाउन चल रहा है। और अगर वन ईयर में देखेंगे तो 142% का प्रॉफिट में है, लेकिन ओवरऑल इस हाई से अगर देखेंगे तो 50% के करीब में डाउन आ चुका है, जिसको करंट प्राइस पे आप चाहोगे 1.44 पे, तो यहाँ पर आप, तो यहाँ पर आप चाहोगे इस प्राइस पे, करंट प्राइस पे, तो करंट प्राइस पे 50% का आप यहाँ पर बाई बना सकते हैं। अभी जस्ट कुछ दिन पहले ही रेंडर को सजेस्ट किया था जो करीब इस जोन पे प्राइस था, और जो लोग यहाँ पर खरीदे होंगे 50% यहाँ भी मैंने बोला था, तो यहाँ से यहाँ देखेंगे तो करीब 14% का स्पॉट में प्रॉफिट में गए थे। ठीक है, 14% का प्रॉफिट में गया था। बट ये कॉइन ऐसा है जो आप इसको नेक्स्ट बुल रन तक रख सकते हो, 2025 तक रख सकते हो। तो इसकी भी होल्डिंग बढ़ाना चाहते हैं तो बढ़ा सकते हो, क्योंकि इसके अंदर हमें पोटेंशियल दिख रहा है 50% अभी। अगर सपोज ये गिर जाता है और गिरकर कुछ इस जोन पे आता है, यानी करीब आप देखो 1.2 डॉलर के नीचे पहुंच जाता है और 1.2 से 1 डॉलर सपोज आ जाता है किसी भी कारण से, देन यहां पर हम 50% का बाइंग करेंगे। बाकी अभी करेंट प्राइस पे आप 50% की होल्डिंग रेंडर में लगा सकते हैं। थर्ड कॉइन है जीएमएक्स। जी हाँ दोस्तों, जीएमएक्स, जो जीएमएक्स डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज का नेटिव टोकन है जीएमएक्स, इसके अंदर भी काफी पोटेंशियल है और ये ऐसा कॉइन है ना जिसमें फॉल जो है अदर कॉइन की अपेक्षा बहुत ही कम आता है। ओवरऑल वन ईयर में आप देखोगे, हालांकि ये पॉजिटिव था, लेकिन इधर कुछ दिनों में, कुछ दिनों में इसका प्राइस अच्छा खासा डंप किया है, एक दो तीन महीनों में अच्छा खासा डंप किया है, but this is right time to accumulate GMX. अभी देखोगे एक साल में 10% का ही ये डाउन है पूरे एक साल में, और अभी प्राइस आपको मिल रहा है जी थर्टी सिक्स डॉलर के अप्रॉक्स में, जिसको आप खरीदना चाहते हैं खरीद सकते हैं। और यहाँ मुझे दिख रहा है डे टाइम फ्रेम पे, तो ये सपोर्ट के नियर पे है, सपोर्ट के एकदम नियर पे पहुंचा हुआ है। तो यहाँ पर आप एक बाइंग बना सकते हो 50%। मान लो सौ डॉलर का प्लान किया 50% करंट प्राइस पे, और किसी कारण से ये गिरता है और गिर के इसके नीचे आता है, फिर से मैं लाइन ड्रॉ करता हूं, और ये 25 डॉलर से अगर नीचे आता है देन 50% का आप यहां पर करोगे। अभी करेंगे करंट प्राइस पे, करंट प्राइस अगर हम देखें तो 36 डॉलर पे चल रहा है और 50% करंट प्राइस पे और 50% हम खरीदेंगे जब 25 डॉलर से नीचे आएगा, तो जो एवरेज प्राइस मिलेगा और फिर इसके अंदर जो पंप आएगा बेहतरीन रिटर्न आपको मिल जाएगा। सपोज मान लो कि ये गिरा नहीं और यहीं से ये पंप करता है, इसी सपोर्ट से पंप करता है, तो ओवरऑल आप प्रॉफिट में रहोगे जो 50% आपका इन्वेस्टमेंट रहेगा। ये हो गया है दोस्तों थर्ड कॉइन। ठीक है, चलिए थर्ड कॉइन हो गया। नेक्स्ट हम बात करेंगे, थर्ड कॉइन हो चुका है, नेक्स्ट है सोलाना।
सोलाना की होल्डिंग आप कर सकते हो। सोलाना क्या है ऑलरेडी आपको पता है, करंट में आपको ट्वेंटी डॉलर पे ट्वेंटी डॉलर कुछ पॉइंट में आपको मिल रहा है, ठीक है। सोलाना की बात करें तो सोलाना का चार्ट अगर देखें कुछ इस तरीके से हमें दिख रहा है वीकली टाइम फ्रेम पे, और इस ट्रेंड लाइन का सपोर्ट ले सकता है। दूसरा इस जोन का सपोर्ट पे अभी बैठा हुआ है, तो यहाँ पर आप कैसे कैसे प्लान करोगे वो मैं बता दूं। अभी करंट प्राइस पे आप जो है थर्टी परसेंट आप यहाँ पर स्पॉट में लगा सकते हो, थर्टी परसेंट यहाँ, और अगर ये गिरता है किसी कारण से और गिर के नीचे आता है तो सोलह से पंद्रह डॉलर के बिटवीन में आप नेक्स्ट फिफ्टी परसेंट प्लान करना। अभी के करंट प्राइस पे थर्टी परसेंट आप यहाँ लगा दो और सोलह पंद्रह डॉलर के करीब में फिफ्टी परसेंट या रेस्ट सेवेंटी परसेंट आप यहाँ पर लगा सकते हो सोलाना के अंदर। ये सभी कॉइन में एक्युमुलेशन किया जा सकता है, ठीक है। चलिए ये हो गया सोलाना। नेक्स्ट कॉइन की हम बात करें तो जो नेक्स्ट है एपीटी कॉइन, ठीक है, एपिटॉस। एपिटॉस दोस्तों बहुत ही ज्यादा नीचे आ चुका है, कहां बीस डॉलर के करीब में हाई बनाया था, बट उम्मीद नहीं था इतना ज्यादा नीचे आएगा लोगों को, बट ये आ गया। लेकिन अगर आप देखोगे जो मेरा पुराना वीडियो को देखते आ रहे काफी लंबे टाइम से जो मुझसे जुड़े हुए हैं, और मेरा दूसरा वाला जो चैनल है वहां भी एपीटी का प्रेडिक्शन किया था, और एक केस मैंने बताया था जिसपे ये हो सकता है कि एपिटॉस पांच डॉलर के करीब में आपको देखने को मिला मिलेगा। ये चीजें मैं आज नहीं कई महीने पहले भी प्रेडिक्ट किया था, और ये चार्ट अभी भी आप देखोगे ये बना हुआ है कुछ इस तरीके से चार्ट। यहां पर मैंने बताया था कि ये कुछ यहां गिर सकता है, फिलहाल इस जोन पे आके ये सपोर्ट लिया है। पहले मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर एक पुल बैक देखने को मिलेगा, यहाँ पर दिखा हमें इसके अंदर पुल बैक, और फिर मैंने बोला था कि यहाँ पर आके पुल बैक ले सकता है, तो ये इसके नियर आकर यहाँ से तो पंप कर गया था, लेकिन वापस फिर देखेंगे तो यहाँ पर आके पुल बैक लिया। और ये पुल बैक छोटा मत समझो क्योंकि डे टाइम फ्रेम पे दिख रहा है, ये बीस बीस परसेंट का पुल बैक है, बीस परसेंट का पुल बैक है। इस जोन पे इस यहाँ पर देखेंगे नियर टू फिफ्टी परसेंट का पुल बैक है, ठीक है। जो जो जोन मैं बताते ही जा रहा हूं ना वो सभी जोन से अच्छा खासा पुल बैक करता है। यहाँ भी इक्कीस परसेंट का पुल बैक है, तो ये जोन पे आ चुका है। मुझे उम्मीद है कि इसी जोन से, इसी जोन से या तो इसी जोन से फिर से ये पुल बैक देगा, और अगर ये ब्रेक करता है तो एक हद तक और नीचे आ सकता है, करीब करीब तीन से साढ़े तीन डॉलर के करीब में, ठीक है। तो अभी मुझे लग रहा है कि यहाँ पर जो है आप 50 परसेंट एपिटॉस में करंट प्राइस पे आप यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हो। 50 परसेंट five point six five dollar पे अभी चल रहा है 50 परसेंट, और अगर ये फॉल करता है थ्री टू फाइव डॉलर पे आप तैयार रहना फिर रेस्ट नेक्स्ट एकुमुलेशन कर, करने के लिए, ठीक है। तो ये प्राइस पे आप बाई कर सकते हो एपिटॉस में। तो ये रहा, तो आप चाहोगे तो क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं, पहले से बाई है तो, नहीं है तो अभी खरीद सकते हैं। चलिए धन्यवाद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।